बूर्णिंग फ्रेंड्स कारेसी डेली एनलाइसिस पे आप सभी का स्वागत है आज है 14 तॉफ एक्ट्रेबर कल यूए सीपी एडेटा आने के बाद काफी बॉलेटाइल सेशन्स गया यूएस मार्केट में फाइनेली एक ट्रेंडेड डिरेक्शन्स लेने का कोशिश किया ह तो आईए देखते हैं कि चार्ट में जाकी क्या-क्या एक्टिविटीज हुआ है और यहां से हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं डॉलर इंडिक्स अभी आपका 112.32 पे है कल एक अच्छा कासा ऊपर के तरफ जाने का कोशिश किया था पोस्ट एवस्टीपे डेटा 118.92 लेकिन उस लेबल से फेल हुआ है हम जो एंटिसिपेट कर रहे थे कि यह फ्रेश हाई ना बनाते हुआ है लोर हाई बनाया है यह हो गया आपका 18th September का हाई और यह हो गया आपका कल का हाई 30th October लोर हाई बनाया है that being the case हमें अभी इंतेजार रहेगा कि यह जो recent swing low है उसको तोरता है यहाँ पे अगर recent swing low को तोर के follow through मिलता है तो यहाँ पे जो dollar index का जो तीजी है वो एक halt आएगा यानि थोड़ा सा उपर के तरफ का जो उच्छाल होगा वो थोड़ा सा subside हो जाएगा सो वो होता है या नहीं होता है यह हमें देखना परेगा and in such a case एक outside inside on bollinger band pattern भी है जिसका यहाँ पर आने के बाद एक M pattern target हो सकता है जो आपका लेके जा सकता है 107 के आसपास what it means या नहीं आपको अभी पहले देखना है क्या क्या hurdle से पहला hurdle तो यह है कि यह trend line support है यह trend line support आपका 11th August के बाद यह trend line support के means 45 degree angles में ही upward momentum कर रहा था that being the case हमें देखना है कि यह trend line support को पहले तोर पाता है या नहीं अगर यह trend line support को तोर देता है देन हमारा जो टार्गेट होगा 110 के आसपास यह 110 के नीचे अगर sustain करता है आने वाले दिनों में in such a case we may expect 107 on dollar index so immediately यह नीचे expectations नहीं है phase wise अगर जाता है तो हम कुछ expect कर सकते हैं यहाँ डॉलर रुपी after CPI data यह 82.66 तक हाई मार के आया था लेकिन अभी है 82.23 that being the case यहाँ पर हमें देखना है कि यह पहले आपका एक range बनाया था 81.15 से 82.00 यह जो एक range है उसके range के बाहर जाने के बाद 6th October उस उपर ही sustain कर रहा है यहाँ पर हमें देखना परेगा कि आपका यह range के अंदर में जब तक close ना दे softness थोरा सा मुश्किल है रहदर अगर 7th October के high के उपर sustain कर जाता है आने वाले दिनों में यानि नेक्स ट्रीक में तो इसके लिए बहुत ही खतरना कि लेकिन as of now sell-off के लिए भी कोई indications है नहीं थोरा सा careful हमें होना पड़ेगा GBP dollar में कल हमारा अगर analysis देखोगे वहां पर क्या था इसके high के उपर यानि आपका 11th October के high के उपर एक upward momentum हम expect कर रहे थे जहां पर हमारा जो first target होगा 1.1450 के आसपस then second target होना चाहिए था 1.1750 के आसपस तो यहां पर अभी कल post CPI data US CPI data एक अच्छा कासा upward momentum हमें देखा अभी हमें इंतेजार रहेगा यह 5th October के high के उपर 4th and 5th October जो दो दीन का high मारा है उसके high के उपर sustain करना अगर इस currency pair को उपर जाना है तो इसको 4th October and 5th October के high के उपर close देना परेगा then and only then we can expect some upward movement in this instrument. GBP INR में देखते हैं GBP INR में भी अच्छा कासा range shift दिखा है यहां पर यह support लेके उपर गया है and यह 91.75 के उपर दुबारा यह 93.30 के आसपर आ चुका है what next that is the million dollar questions what next बोले तो अभी हमें यहां पर वही 4th October and 5th October के high के उपर close देना परेगा then and only then we can expect an upward momentum towards 95.75 and 96.50 के आसपर आइए देखते हैं EUR-Dollar में के activity वाइए EUR-Dollar में इतना तेजी नहीं है जैसे के आपका GBP डॉलर में बिसिकली यहां पर क्या हो रहा है यहां पर दू फैक्टर्स काम कर रहा है एक है BOE, Bank of Inland का steps market is waiting for their measures and also the government UK government का initiatives यहां पर दो factors back to back काम कर रहा है because of which यहां पर एक means अच्छा कासा momentum हम expect कर सकते हैं लेकिन if those measures fail to means fail to support the market expectations तो यहां पर फिर sell-off हो सकता है तो हमें वहां पर carefully monitor करना परेगा Euro में यहां पर आपका range shift किया है एक अच्छा का सा candle बनाया है जो आपका पिछले तीन दिन के candle को engulf कर चुका that being the case अभी यह gradually फिर दूबारा कोशिश करेगा यह 0.99 से 1.01 के बीच यह जो range है resistance zone है वहां पर यह फिर दूबारा आने का कोशिश करेगा यहां पर आने के बाद हमें देखना है वही 4th October and 5th October का हाई को क्या तोड़ पाता है तो तोड़ देगा देन हमें recent swing high हम expect कर सकते हैं सबसे चिंता का बिशाय है yen काफी deficit हो चुका है yen और कल जो high मारा है वो है अपका 147.67 अभी यह 147.30 सो यहां पर तोड़ा सा क्यार्फुल एप्रोच हमें लगाना है यह NINR में नीचे के तरफ जा रहा है हम यहां पर expect कर रहे थे उबर के तरफ लेकिन bounce back अभी तक दिखा नहीं लेकिन यहां पर आप देखोगे यह is this is a very crucial area यह क्या area है यह RSI का 40 level से हमें देखना है कि यहां पर support लेता है या नहीं अगर यह support लेता है तो यह अच्छा का सा rain shift होगा in such a scenario यह NINR में हम positional long build up कर सकते हैं dollar candy में कल एक अच्छा का सा pin bar बनाया हुआ है inverted pin bar जो higher level को negate कर चुका है यहां पर आप देखोगे although आप high levels देखोगे तो यह previous eye को close कर चुका है लेकिन closing basis में आप देखोगे कैसे देखेंगे इसको अगर हम एक line chart बनाएंगे तो line chart में आप देखोगे यहां पर यह high को तोड नहीं पाया है so what it means हमें अभी यह expectations है कि यह swing low को recent swing low को तोड़ता है या नहीं यह recent swing low को तोड़ता है तो यह lower high lower low formations होगा जहां पर हमें एक sell-off expect कर सकते हैं 80 dollar में कल एक अच्छा खासा pin bar बनाया हुआ है perfect pin bar at the bottom of a downtrend that being the case यहां पर हम long positional build up gradually over a period of time हम कर सकते हैं लेकिन जो immediate resistance level आएगा 64 से 0.64 से 0.6450 उसको hurdle clear करना है basically एक downfall आया है इस downfall के बाद every uptick में resistance मिलेगा हमें देखना है कि उस resistance को कैसे face करते हैं इस currency pair dollar cnh कल एक अच्छा कासा up move मारा था आपका 7.22 लेकिन एक inverted pin bar बनाया हुआ है inverted pin bar बनाने के बाद यह आपका देखोगे एक lower high close दिया है that being the case lower high close है so हमें अभी इंतेजार है यह जो आपका levels है swing low इसके नीचे close देना अगर इसके नीचे close दे देता है तो हमें एक softness expect कर सकते है also bollinger ventons में outside inside है that being the case यह हमारा अगर sell off होता है तो 7.02 के तरफ हम expect कर सकते keeping the stop loss above 7.2650 UK oil कल दूबारा यह channel के बाहर चला गया है हमें यहां पर price sections को थोरा सा closely monitor करना है stop loss इसके high के ऊपर रहेगा थोरा target हम expect कर सकते 83-84 के तरफ लेकिन हमें carefully price sections को monitor करना है US standard treasury कल एक recent swing high मारा है that high is 4.0 पहले का जो swing high था 4.019 so यहां पर एक lower high closing दिया है closing basis पर and अभी हमें integer रहेगा क्या यह आने वाले दिनों में यह 3.58 के नीचे close देता है in such a case हमें थोरा सा market में शान्ती दिखाई देगा so currency daily analysis अभी के लिए इतना ही आप सभी का दिन शूभो धन्यवाद